ओम शांति। यह बाबा की सेवा के लिए नया चैनल चालू किया है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम शांति।
ओम शांति। गुड मॉर्निंग। 28 मार्च 2022 मीठे मीठे बाबा की मीठी मीठी मुरली का मीठा मीठा मनन हम सब फरिश्ते मिलकर बाप दादा के साथ करते हैं। बाप दादा संदली पर बैठे हैं और सामने हम सब फरिश्ते बाप दादा के बैठे हैं। बाप दादा हमें दृष्टि दे रहे हैं और वरदानों से भरपूर कर रहे हैं। बाबा बोले, aaj ki murli से क्या शिक्षाएं ली? मीठे बाबा, आज आपने हमें बहुत प्यारी प्यारी शिक्षाएं दी। बाबा, आज आपने मीठे बच्चे में कहा कि मनुष्य मत पर तो तुम आधा कल्प चलते हो, अब मेरी श्रीमत पर चल पावन बनो तो पावन दुनिया के मालिक बन जाएंगे। शिव बाबा संगम पर ब्रह्मा बाबा के तन में आकर हम बच्चों को अडॉप्ट करते हैं और हम बच्चों को आदि मध्य अंत का राज बताते हैं। बाबा कहते हैं तुम आधा कल्प द्वापर और कलयुग ढाई हजार वर्ष तुम मनुष्य मतों पर चले, रावण की मत पर चले। अब संगम पर मैं आया हूं और जो मैं तुम्हें श्रीमत देता हूं उस श्रीमत पर चलकर तुम पावन बन गए तो तुम नई दुनिया के, पावन दुनिया के मालिक बन जाएंगे। अब मैं आत्मा ये तो समझ गई हूं कि परमात्मा आए हुए हैं, हम बच्चों को ब्रह्मा द्वारा अडॉप्ट भी किया है, हम बच्चों को ज्ञान अमृत भी पिला रहे हैं और जिस बच्चे को पूरा निश्चय हो गया है कि भगवान आए मेरे लिए हैं तो वो ज़रूर आत्मा पवित्र बनकर पवित्र दुनिया में जाएगी। तो इस समय मैं आत्मा पूरी पूरी श्रीमत पर चल रही हूँ। अगर मैं अब भी श्रीमत पर नहीं चलूंगी, पावन नहीं बनूंगी, तो फिर मैं नई दुनिया में कैसे आऊंगी? क्योंकि पावन बगैर बने बिना तो स्वर्ग में जा ही नहीं सकते। अगर पावन दुनिया का मालिक बनना है तो मुझे अभी पूरी पूरी श्रीमत पर चलकर पावन बनना है। तो मैं आत्मा अपने आप को चेक करूं, कहीं भी मेरे अंदर कहीं सूक्ष्म में भी कोई विकार है तो उसको खत्म करूं, क्योंकि रावण के जो पांच विकार हैं मोटे वाले वो तो खत्म करने करने हैं, साथ में छोटे भी बहुत विकार हैं उनको भी खत्म करना है। तो जितना मैं बाबा की श्रीमत पर चलूंगा पावन बनूंगा और पावन दुनिया में फिर 21 जन्म तक राज्य करूंगा। फिर बाबा आज आपने प्रश्न में पूछा कि बेहद का बाप बच्चों को कौन सी आशीर्वाद देते हैं और वह आशीर्वाद किन्हों को प्राप्त होती है। बाबा तो आया ही संगम पर हमें आशीर्वाद देने। कौन सी आशीर्वाद है कि बच्चे तुम सुखी रहो, 21 जन्मों के लिए आशीर्वाद देने आए हैं कि 21 जन्मों तक सुखी रहना है, पावन दुनिया का मालिक बनना है, अमर रहेंगे, तुम्हें कभी काल नहीं खाएगा, तुम्हारी कभी अकाले मृत्यु नहीं होगी। बाबा ने कहा कब नहीं होगी ये? जब तुम इस जन्म संगम पर काम विकार को छोड़ोगे, पूरा पूरा पावन बनोगे, क्योंकि जो कामधेनु माता है वो हमारी सब मनोकामनाएं पूर्ण कर देगी। बस करना क्या है, एक विकार को छोड़ना है। बाबा ने कहा ये जो आशीर्वाद किनको प्राप्त होगा? जो श्रीमत पर इस अंतिम जन्म में पवित्र बनते हैं। फिर बाबा ने वही कहा कि सारा दारोमदार किस पर है? पवित्रता पर। जितना मैं आत्मा पवित्र बनूंगा, मनसा वाचा कर्मना, मैं कोई भी कर्म इंद्रियां मेरी धोखा तो नहीं देती। तो मेरे बोल कैसे है? सिर्फ एक ब्रह्मचारी पवित्रता नहीं है। ब्रह्मचारी के साथ साथ मैं सबके साथ मीठा बोलती हूँ, मेरा कहीं ईर्ष्या तो किसी से नहीं करती हूँ, अंदर मेरे के साथ किसी की खिटपिट तो नहीं है। मुझे अपने आप को चेक करना है कि मैं पूरी पूरी श्रीमत पर चलूं। जब मैं इस जन्म में पूरी श्रीमत पर चलूंगी, पावन बनूंगी, तो बाबा कहते हैं बच्चे दुनिया बदल रही है, इसलिए पावन जरूर बनना है। अब दुनिया तो बदलनी है, अब पावन नहीं बनेंगे तो बाबा क्या कहते हैं, फिर वही बात आ जाती है कि बाबा कहते हैं फिर तो सजाएं खा के जाने पड़ेंगे। अब डंडे खाने हैं या बाबा के गले का हार बन के बाबा के नैनों पर बैठ के जाना है, ये अपने आप डिसाइड करना है। तो मैं आत्मा पूरा पूरा पावन बन बाबा के गले का हार बन के बाबा के साथ जाऊंगी। फिर बाबा आपने गीत बजाया ओम नमो शिवाय। अब मुख से ओम नमो शिवाय नहीं कहना, अंदर मन ही मन 24 घंटे अजप्पा जाप चलता रहे कि मैं कौन, मैं भगवान का बच्चा, भगवान की पूरी पूरी श्रीमत पर चलना। फिर बाबा आज आपने कहा जो परमपिता परमात्मा शिव बाबा, आप ऊंचे ते ऊंचे हो, सर्व के सदगति दाता हो, सब की सदगति करते हो, तो वह स्वर्ग के मालिक देवी देवता बन जाते हैं। मनुष्य मनुष्य की सदगति कर ना सके, मनुष्य की कोई महिमा नहीं है, क्योंकि एक स्वयं परम पिता परमात्मा आके जो सबसे ऊंचे ते ऊंचा है, वो हम सबकी सदगति करते हैं, हम बच्चों को श्रीमत देते हैं। हम जब श्रीमत पर चलते हैं तो फिर हम क्या बनते हैं, हम ही 21 जन्मों के लिए देवी देवता बनते हैं। बाबा ने कहा मनुष्य मनुष्यों की कोई सदगति नहीं करता।
कोई भी महिमा नहीं है मनुष्य की, कोई मनुष्य महिमा करे। एक परमात्मा ही आकर हम बच्चों को पावन बनाते हैं और फिर 21 जन्मों के लिए हमें स्वर्ग में देवी देवता बनाते हैं। बाबा ने कहा पतितों को पावन बनाने वाला एक बाप ही है, तो जरूर कोई पतित बनाने वाला भी होगा ना। अब जब पतितों को पावन तो शिव बाबा बनाते हैं, और फिर जब आधे कल्प के बाद जब हम पवित्र से पतित बनते हैं, पावन से पतित, तो उसको बनाने वाला कौन है? एक रावण ही है ना, पांच विकार ही है ना, काम क्रोध लोभ मोह, इनका हेड कौन है? रावण, जिसको बोला दो दिन पहले भी मुरली में बोला ना, इन सब का हेड कौन है? रावण है। तो रावण ही हमें पतित बनाता है। अब बाबा हमें पावन बनाने आया। फिर बाबा आपने कहा कि बाप कहते हैं मैं तुमको वापस ले चलने आया हूं, सिर्फ पावन बनो। कितना काम, एक काम कर लें इस संगम पर कि पूरा पूरा पावन बन जाए, मनसा वाचा कर्मना पूरा पूरा पावन बन जाए, तो बाबा हमें अपने साथ ले जाएंगे। बाबा ने कहा ऐसे नहीं कि बच्चे की को शादी करानी है। बाबा ने कहा ना तो बच्चों की शादी करनी है, ना खुद पावन पतित बनना है, ना दूसरों को पतित बनाना है। भगवान आया पावन बनाने और मैं और आत्माओं को पतित बनाऊं, ये और बड़ा पाप चढ़ाऊं मैं अपना। तो मुझे ना तो खुद पतित बनना है, ना दूसरों को पावन बनाना। बच्चों की शादी, हाँ जो कन्या है श्रीमत पर नहीं चलती उसकी शादी करो, अगर वो कहती है अभी मुझे शादी करनी है। लेकिन बाबा फिर भी कहता अपनी तरफ से कोशिश करो कि किसी को पतित नहीं बनाना। बाबा ने कहा इस मृत्यु लोक में अंतिम जन्म पवित्र जरूर बनना। आज बाबा बार बार पवित्रता पर कह रहे हैं, जब अमर लोक चलेंगे। बाबा ने आज मीरा का मिसाल दिया कि मीरा ने भी विष नहीं पिया ना, तो उसका कितना नाम बाला हुआ, जबकि उसने भगवान को नहीं पहचाना, लेकिन उसने श्री कृष्ण के प्यार के पीछे विष पिया तो वो अमृत बन गया, तो उसका भी नाम कितना भक्ति में बाला हुआ है। फिर बाबा आपने फिर कहा कि ये बाबा भी उस निराकार से ही मत लेते हैं। कौन? जो ब्रह्मा बाबा है। ब्रह्मा बाबा ने भी मत किससे ली? निराकार से। शिव बाबा ही ब्रह्मा बाबा के तन में आके प्रवेश किया ना, तो तुमको मत देते ना। शिव बाबा भी हमें मत कैसे देते हैं? जब ब्रह्मा बाबा के तन में आए, पतित तन में आकर हम बच्चों को, उनको भी पावन बनाया और हम बच्चों को भी श्रीमत दी। बाबा ने कहा, कहते हैं तुम सब सजनियां अथवा भक्तियां हो, एक है साजन अथवा भगवान। मनुष्य को कभी भी भगवान नहीं कह सकते। यह उल्टी मत तुमको मिली हुई है, इसलिए तुम्हारी ऐसी दुर्गति हुई है। दुनिया में तो क्या किसको भगवान कह दिया, किसी भी को भगवान कह दिया, भगवान को सर्वव्यापी कह दिया है, कुत्ते बिल्ली में ठोक दिया, सबको भगवान कह दिया। तभी तो बाबा ने कहा ऐसी दुर्गति हुई है। अब इस दुर्गति से बचना तो क्या करना है कि बस एक निराकार शिव बाबा को याद करना है, उसकी श्रीमत पर चलना और पूरा पूरा पावन बनना, तो हमारी ये दुर्गति से बच सकेंगे। फिर बाबा आपने आज बार बार पवित्रता पे कहा। बाबा ने कहा पवित्रता पर भी अत्याचार होते हैं। बाबा ने कहा जो पक्के ब्राह्मण होंगे ना वो मर जाएंगे, कहते हैं ना प्राण जाए पर वचन ना जाए।
तो ऐसे जो पक्के ब्राह्मण होंगे ना, वो मर जाएंगे लेकिन अपना पावन रहेंगे, पतित नहीं बनेंगे, वो विष नहीं पिएंगे, ना देंगे विष किसी को। बाबा ने कहा कितना सहज करते हैं, कितना भी सहन करना पड़े, लेकिन अब पता है ना कि हमें क्या मिला है, हमें 21 जन्मों की बादशाही मिली है, हम ही देवता बनेंगे। तो एक जन्म चाहे हमें प्राण भी त्यागने पड़े विष के लिए, तो भी पीछे नहीं हटना, क्योंकि ये किसका फरमान है? शिव बाबा का फरमान है। हमने कहा शिव बाबा को याद करते करते प्राण भी छूट जाए तो भी कोई गम नहीं, बस शिव बाबा का फरमान है। फरमान तो सबको है, इसलिए कहते हैं मुझे याद करो तो मेरे पास परम धाम में आ जाएंगे। अब शिव बाबा का तो एक ही फरमान है कि बच्चे तुम मुझे याद करो, पावन बनो तो मेरे पास परम धाम में आ जाएंगे और फिर मैं तुम्हें स्वर्ग में फिर भेजूं। फिर बाबा ने कहा अगर कोई कहता है ना कि मैं बंधन में हूं तो बाबा क्या करे? बाबा कहता है जो कहता है ना मैं बंधन में हूं, बाबा भी कुछ नहीं करेगा उसके लिए। जब बाबा ने तो हमें क्या ज्ञान दे दिया ना, बाबा ने कह दिया गृहस्थ व्यवहार में रहकर बस श्रीमत पर चलो और पावन बनो, तो श्रेष्ठ भी बनना हमें। तो मैं आत्मा कितना गृहस्थ व्यवहार में रहकर बाबा की याद में रहकर अपने को आत्मा समझ संपूर्ण पावन बन रही हूं। बस श्रीमत पर चलते जाएंगे, गृहस्थ व्यवहार में रह के बाबा की याद में संपूर्ण पावन बनेंगे, तो फिर क्या होगा? फिर हम नई दुनिया में आ जाएंगे। फिर बाबा आज आपने वरदान में कहा, बाबा आज आपने वरदान में कहा कि देवता बनने वाले सर्व आकर्षण मुक्त भव। अब देवता कैसे बनेंगे? बाबा आपने बताया कि ब्राह्मण सो फरिश्ता सो जीवन मुक्त देवता बनने वाले सर्व आकर्षण मुक्त भव। अब संगम पर स्वयं परमपिता परमात्मा शिव बाबा हमको ब्रह्मा द्वारा अडॉप्ट करते हैं, हमें ब्राह्मण बनते हैं। पहले तो हम सच्चे सच्चे ब्राह्मण बनेंगे, फिर ब्राह्मण से फरिश्ता बनेंगे और फरिश्ते से फिर क्या बनेंगे? देवता बनेंगे। लेकिन कब? पहले हम पूरे पूरे ब्राह्मण बने हैं, फिर ब्राह्मण से फरिश्ता। फरिश्ता का अर्थ क्या बताया बाबा ने? बाबा ने कहा जिसका पुरानी दुनिया, पुराने संस्कार, पुरानी देह के प्रति कोई भी आकर्षण का रिश्ता नहीं। क्योंकि जब तक हम फरिश्ता नहीं बनेंगे तो देवता भी नहीं बनेंगे। ब्राह्मण बन गए, संपूर्ण ब्राह्मण पवित्र बन गए। अब अगले स्टेप है फरिश्ता बनने का। और फरिश्ता बाबा ने किसको कहा? जिसका किसी भी पुरानी दुनिया से, पुराने संस्कार से, पुरानी देह के प्रति कोई भी आकर्षण नहीं, तीनों से मुक्त। बाबा ने कहा इसलिए ड्रामा में पहले क्या कहते हैं कि मुक्ति का वर्षा है, फिर जीवन मुक्ति का। क्योंकि बाबा पहले कहां ले जाएगा? परम धाम में मुक्ति और फिर जीवन मुक्ति। तो फरिश्ता कौन? बाबा ने कहा जो फरिश्ता अर्थात मुक्त, और मुक्त फरिश्ता ही फिर क्या बनेगा? जीवन मुक्त में आएगा, देवता बनेगा। तो पहले ब्राह्मण, फिर फरिश्ता और फिर देवता, इसलिए गायन है। तो फरिश्ते भी कब बनेंगे? जब हम सारी चीजों से, पुरानी दुनिया से, पुरानी देह से, सब आकर्षणों से दूर रहेंगे।
बाबा ने कहा जब ऐसे ब्राह्मण सो सर्व आकर्षण मुक्त फरिश्ता सो देवता बनो, तब प्रकृति भी दिल व जान सिख व प्रेम से आप सबकी सेवा करेगी। जब हम संपूर्ण पवित्र बन जाएंगे, ब्राह्मण से फरिश्ता बन जाएंगे, देवता बन जाएंगे, तो प्रकृति भी क्या करेगी, हमारा स्वागत करेगी, दिल से व जान से सेवा करेगी। फिर बाबा आपने आज स्लोगन में कहा अपने संस्कारों को इजी सरल बना दो तो सब कार्य इजी हो जाएंगे। बस अगर मेरे संस्कार सबके साथ इजी है, मैं खुद इजी रहता हूं और मेरा सबके साथ संस्कार मिलन है, तो मेरा फिर क्या होगा, मेरा हर काम आसान हो जाएगा। कभी भी अहंकार वाल में आना ही नहीं है, मैं सब कुछ इजी चल रहा है, मेरा एक एक संस्कार इजी, हर आत्मा के प्रति शुभ भावना शुभकामना, हर एक के साथ संबंध अच्छे रखने हैं। जब मेरा संस्कार इजी हो जाएगा तो मेरे सारे कार्य भी इजी हो जाएंगे। फिर आज मातेश्वरी जी के भी अनमोल महावाक्य हैं। अनमोल महावाक्यों में मामा ने, मम्मा ने कहा कि परमात्मा जो है ना, करण करावन हार कैसे है। आज मम्मा ने ये बताया कि परमात्मा जो है, कहते तो हैं करण करावन हार, पर वो कैसे है। पहले तो ये समझना है कि ये जो सृष्टि का अनादि नियम है ना, वो तो बना बनाया है। जैसे परमात्मा भी अनादि है, माया भी अनादि है और यह चक्र भी अनादि है। चक्र भी आदि से लेकर अंत तक अनादि अविनाशी बना गया, बना बनाया है। जब ये सारी चीजें बनी बनाई हैं तो बाबा ने कहा जो मेरा नाम परमात्मा ही तब है जब मेरा परम कार्य है। क्या कार्य है परमात्मा का? बाबा ने कहा कि मेरी कार्य ही है जो मैं खुद पाठधारी बन बीज बोता हूं। परमात्मा का भी कार्य क्या है कि मैं खुद पाठ बजाने आता हूं, खुद बीज बोता हूं, और बीज बोने का मतलब है रचना करना। तो ब्रह्मा, शिव बाबा ब्रह्मा तन में आके रचना करते हैं। तो पुरानी सृष्टि का अंत करना और नई सृष्टि की आदि करना, इसको ही कहते हैं परमात्मा सब कुछ करता है। कितना सिंपल समझा दिया मम्मा ने कि परमात्मा करण करावनहार कैसे है, क्योंकि परमात्मा ही बीज रूप है, वही आके बीज बोते हैं, वही सृष्टि की रचना करते हैं, फिर उसी का ही फिर बाबा ने कहा अंत भी करते हैं। तो ये परमात्मा का कार्य है जो इस समय परमात्मा कर रहे हैं। ओम शांति। अब हम सब फरिश्ते उड़ चले विश्व ग्लोब पर। बाप दादा की किरणें मुझ पर आ रही हैं और मुझसे सारे विश्व में फैल रही हैं। सारा विश्व सतो प्रधान होता जा रहा। मैं फरिश्ता बाबा के साथ वापस सूक्ष्म वतन में बाबा से दृष्टि लेते हुए वरदानों से भरपूर होकर वापस इस देह रूपी मंदिर में हूँ। बाबा की किरणें मुझ पर आ रही हैं और मुझसे चारों ओर फैल रही हैं। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।